सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। 19 अप्रैल कामदा एकादशी का विशेष दिन। 19 अप्रैल 2024 को कामदा एकादशी पड़ रही है। इस कामदा एकादशी के दिन putra prapti के लिए, वंश वृद्धि के लिए, संतान प्राप्ति के लिए चार उपायों का वर्णन करूंगा। चार में से जो भी आप उपाय करना चाहें वो एक उपाय कर सकते हैं। करना किस प्रकार से, करना किस प्रकार से इन उपायों को, उसकी जानकारी आपको देंगे। पर उससे पहले आप एक छोटा सा कार्य जो कि करते हुए आ रहे हो, जो पुराने वीडियोस को प्यार दे रहे हो, इस वीडियो को भी उतना ही प्यार दे। चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर करें। तो जो सबसे पहला उपाय है वो है श्रीफल वाला उपाय। जैसा कि आप इस स्क्रीन पर श्रीफल देख रहे हो, आपको एक श्रीफल लेना है और एक पीले कलर का कपड़ा लेना है। एक पीला कपड़ा और एक श्रीफल लेना है। अब इस पीले कपड़े और श्रीफल को लेकर शिव मंदिर में पहुंच जाना है। पति और पत्नी में से कोई भी ये उपाय कर सकते हैं। एकादशी के दिन प्रदोष काल में, कब? प्रदोष काल में आप शिव मंदिर जाओ, शिव जी के सम्मुख में जाकर सबसे पहले तो जो श्रीफल है उस श्रीफल पर आपको इस पीले कपड़े को लपेटना है। और लपेटना कितने स्थान पर, केवल ये जो बीच वाला स्थान होता है श्रीफल का, केवल उतने से स्थान पर, यानी कि जो आपके पास में कपड़ा हो उसकी चौड़ाई इतनी हो। और लपेटते समय, और लपेटना कितनी आप, कितनी बार है आपको, सात बार। सात बार इस कपड़े को लपेटना है। और लपेटते समय तुम्रुकेश्वर Mahadev, तुमरुका जी का नाम स्मरण करना है, क्योंकि जो तुमरुका जी है उनका ही उपाय है सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला, तुमरुका जी का ही उपाय है पीपल के पत्ते वाला, और तुमरुका जी का ही उपाय, तुमरुका जी की कृपा से वंशवृद्धि और संतान की प्राप्ति हो। तो आप शिव जी के सम्मुख में बैठ जाना, आसन लगाकर बैठो, पति और पत्नी में से कोई भी। जब आप आसन लगाकर बैठ जाओ उसके बाद में इस कपड़े को आपको श्रीफल पे लपेटना है सात बार तुम्रुकेश्वर Mahadev के नाम से। लपेटने के बाद में शिव जी के सम्मुख में, शिव जी के जलाधारी पे मत रखना इस, इस श्रीफल को, शिव जी के सम्मुख में ही रखना आपको। सम्मुख में कहाँ पर, जैसे कि ये शिव जी है, तो ये जो स्थान आप देख रहे हो इस स्थान पर आपको श्रीफल को रख देना है। यदि श्रीफल को जब आप इस स्थान पर रखने वाले हो तो केवल उसके पहले एक छोटा सा कार्य करना है। ये जो जलाधारी है, इस जलाधारी पर उस श्रीफल को केवल और केवल आपको स्पर्श कराना है। स्पर्श कराना का मतलब है केवल टच कराना है और टच कराकर फिर इस स्थान पर आप रख दीजिए। अब माताएं बहनें ये उपाय कर रही हैं तो वह अपना नाम बोले और अपने पति का नाम बोले, और यदि पति ये उपाय कर रहे हैं अपनी पत्नी के लिए और स्वयं के लिए तो वह भी अपना नाम बोले और अपनी पत्नी का नाम बोले। नाम बोलकर श्रीफल पर कपड़ा लपेटकर आपको इसको एकादशी के दिन प्रदोष काल में शिव जी को स्पर्श करा के रख देना है। उसके बाद में बाबा की कृपा आपके ऊपर होगी और आपको निश्चित रूप से संतान की प्राप्ति होगी।
अगला उपाय, अब अगला जो उपाय है, ये जो उपाय है यह है कुल 45 दिन का उपाय या 45 दिन का नियम। क्या करना है आपको, जैसे आप प्रतिदिन भगवान शंकर की पूजा करते होंगे अपने घर पे, जो भगवान शंकर का शिवलिंग है आपके घर पे, उसकी आरती उतारते होंगे भगवान शंकर के सम्मुख में, दीप प्रज्वलित करके आरती उतारते होंगे। अब जिस दीप से आप आरती उतार रहे हैं, जैसे आपने भगवान शंकर की पूजा करी शाम के समय पे और घर में पूजा करने के बाद में उससे शिव जी की आरती उतार ली। अब आरती उतारने के बाद में क्या करना है आपको, उस दीपक को ज़मीन पर नहीं रखना। ज़मीन पर या फिर जैसे मान लो जहाँ भी आपने शिव जी को रख रखा है, विराजमान करा रखा है, उस स्थान पर यानी कि नीचे नहीं रखना उस दीपक को, अपने हाथ में ही रखना है। जब आप आरती पूरी कर ले फिर इस दीपक को अपने साथ लेके जाएं और जहाँ पर आप पानी भरते हैं, जहाँ पे आपका मटका है, पलिंडा है या आपने आरओ भी लगा रखा है, उस स्थान पर भी एक प्लेट में अपने पितरों का स्मरण करके, अपने पितरों से वंश वृद्धि की कामना करके, संतान प्राप्ति की कामना करके उस दीपक को, और ये जो दीपक होना चाहिए ये घी का दीप होना चाहिए। अब इस अब इस दीपक को आपके पितरों वाले स्थान पर मटके के पास में रख दीजिए। प्रतिदिन जब आप लगातार 45 दिनों तक भगवान शंकर की आराधना करेंगे, आरती करेंगे और आरती करके इस दीप को 45 दिनों तक आपके पितरों के स्थान पर रखेंगे तो आपके पितरों की कृपा आपके ऊपर होगी, क्योंकि उन्हीं की कृपा से आपका जन्म हुआ है, तो अब उनकी कृपा से आपके आने वाली पीढ़ी का भी जन्म होगा। तो इस प्रकार से आपको ये दूसरा उपाय करना है, जो कि है आरती वाला उपाय, जब आप भगवान शंकर की आरती उतारें। तीसरा जो उपाय है इसी वीडियो का, वो है तुलसी के क्यारे वाला उपाय, जो तुलसी का क्यारा होता है। अब उस तुलसी के क्यारे के पास में आपको क्या करना है, एक दीपक लंबी बात का प्रज्वलित करना है। अब आप कुछ लोग बोलेंगे कि बोले भैया तुलसी के क्यारे के पास में लंबी बात का दीप नहीं प्रज्वलित करते, पर गुरुजी बोलते हैं कि जब आपको विशेष कामना हो, विशेष मनोकामना हो, तो उस विशेष कामना और मनोकामना के लिए आपको लंबी बात का दीप प्रज्वलित करना होता है। तो जो तुलसी का क्यारा हो, अब जो क्यारे का मतलब है जिस गमले में, जिस पॉट में आपने तुलसी लगा रखी है वो चौकोर हो, यानी कि ऊपर से जब आप उसको देखें तो वो इस प्रकार का दिखाई दे, चौकोर हो, तो उसके पास में प्रतिदिन आपको एक दीपक लंबी बात का प्रज्वलित कर देना है। घी का दीप प्रज्वलित करना है वंश की वृद्धि के लिए, पुत्र की प्राप्ति के लिए। ये कामना करते हुए आपको प्रतिदिन दीप प्रज्वलित करना है, प्रतिदिन दीप प्रज्वलित करते रहिए। तुलसी माता की कृपा आपके ऊपर होगी और आपको निश्चित रूप से वंश वृद्धि और संतान की प्राप्ति होगी। अगला उपाय, अगला जो उपाय है वो है रोगों की मुक्ति के लिए। रोग मुक्ति के लिए आपको ये उपाय करना है। यदि आपको कोई भारी रोग हो गया है, भयंकर रोग हो गया है और उसका समाधान नहीं मिल पा रहा है, तो फिर आप एक दीप लंबी बाती का शिव जी के सम्मुख में, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, तो शिव जी के सम्मुख में, शिव जी के पास में एक लंबी बाती का दीप आपके रोगों का स्मरण करते हुए, आपकी बीमारी का स्मरण करते हुए प्रज्वलित कीजिए। जो भी आपकी रोग और बीमारी होगी, एकादशी के दिन यदि आप ये दीप प्रज्वलित करते हैं तो आपकी रोग और बीमारी निश्चित रूप से समाप्त होगी। तो ये थे एकादशी के उपाय। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर।